Hello friends, welcome back to my channel. और आज की इस वीडियो में आप सबको बताने वाली हूँ सिंगल कटोरी से डबल katoriblouse बनाने के लिए कटिंग। तो अगर आप ऐसे ही मेरे वीडियोस देखना चाहते हैं Facebook पेज पर भी, तो मेरे Facebook पेज को लाइक करें और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप वहां से चेक कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। तो यहाँ पे ये है मेरा मेन फैब्रिक और ये है मेरा अस्तर का पार्ट और ये है मेरा पेपर जिसमें मैं आपको कटिंग बताने वाली हूँ। तो ये मैंने टू फोल्ड किया हुआ है, इसी में इसी में मैं बैक और फ्रंट दोनों का निकालूंगी। तो अभी मैं आपको मेज़रमेंट दिखा रही हूँ। तो मेज़रमेंट इस प्रकार से है, लेंथ है थर्टीन और वेस्ट है thirty point five inch, bust है thirty seven, back neck eight point five inch, front neck six inch. तो इस मेजरमेंट के अकॉर्डिंग मैं आपको यहाँ पे फर्मा कटिंग बताने वाली हूँ। उसके बाद हम लोग अपने फैब्रिक पे कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे लेंथ हमारा थर्टीन इंच यानी तेरह इंच तैयार था, यहाँ तो मैं चौदह इंच ले रही हूँ, एक इंच प्लस करके। शोल्डर लेंगे साढ़े पाँच इंच की, आर्म होल भी हम लोग साढ़े पाँच इंच की लेंगे, लेकिन अगर आपकी आर्म होल कम है तो आप साढ़े पाँच इंच से कम भी ले सकते हो आर्म होल लेंथ। यहाँ से भी हम लोग साढ़े पाँच इंच लेंगे। उसके बाद दो, दोनों जो पॉइंट है उसको हम लोग स्केल की मदद से मिला देंगे। तो यहाँ पे मैंने स्केल की मदद से इसको सीधा कर लिया है। उसके बाद हम लोग अपने बस्ट का चौथा भाग लेंगे और यहाँ पे डेढ़ इंच का मार्जिन, आप डेढ़ इंच से ज़्यादा भी ले सकते हो, अगर आप बिगनर हैं तो ज़्यादा लें, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो उसके बाद यहाँ पे आर्म होल की गोलाई 1.25 पे और इस तरह से इसको गोल शेप देंगे। आपकी अच्छी सी यहाँ पे गोलाई आनी चाहिए, तभी आपके जो आर्म होल है वहाँ पे फिट, फिटिंग में अच्छी आएगी। तो इसीलिए आर्म होल की शेप अच्छे से दें। और यहाँ पे 0.25 में अंदर को आए हूँ, उसके बाद इस तरह से लकीर खींच रही हूँ। और यहाँ पे हम लोग का बनेगा फ्रंट आर्म होल, इस तरह से गोलाई देंगे, यानी फ्रंट आर्म होल की गोलाई देंगे। तो यहाँ पे हम लोग का हो चुका है दोनों बैक और फ्रंट। और इस तरह से आपको मेज़रमेंट करके देखना है। तो जब भी आप मेज़रमेंट करोगे तो आप हमेशा यहाँ पे मेरा शोल्डर में हाफ इंच चला जाएगा, तो इसके बाद मेरा जो आर्म होल है वो बिल्कुल करेक्ट है। कभी भी आप फ्रंट आर्म होल नहीं मेज़र करोगे, हमेशा बैक का ही मेज़र करोगे, क्योंकि हमारा फ्रंट हमेशा ज़्यादा ही रहता है। उसके बाद नीचे मैं ले रही हूँ कमर का चौथा भाग प्लस 1.5 इंच। यहाँ पे पीछे के डाट के लिए मैं फैब्रिक पर ही बढ़ाऊंगी, तो इसीलिए मैं पेपर पे नहीं बढ़ा रही हूँ। और जो पॉइंट थे दोनों को मैंने इस तरह से मिला लिया है। उसके बाद यहाँ से मैं ले रही हूँ नेक की चौड़ाई। तो नेक की चौड़ाई मैं ले रही हूँ ले रही हूँ 2.25। आप 2.5 इंच भी ले सकते हो आराम से, लेकिन यहाँ पे मैं 2.25 ही ले रही हूँ। उसके बाद 2.5 इंच नीचे से लूँगी।
और उसके बाद दोनों पॉइंट को मिला दूँगी। उसके बाद आपको जैसा भी गला चाहिए, लेकिन अगर आप कटोरी बना रहे हो तो सबसे पहले तो आपको गोल गला ही देना पड़ेगा, उसके बाद डिज़ाइन गला दे। तो यहाँ पे मैं साढ़े ग्यारह इंच पे मार्किंग कर रही हूँ शोल्डर से नीचे, इस तरह से साढ़े ग्यारह इंच पे मार्किंग कर दूँगी। दो साइड में मार्किंग कर रही हूँ ताकि मेरी जो लकीर है वो खींच, सीधा खींचे इसके लिए। और यहाँ पे मैंने मार्किंग को सीधा खींच रही हूँ जहाँ पे मैंने पॉइंट लगाया था वहाँ से। और इस साइड से मैं ले रही हूँ हाफ इंच ऊपर को। और इस तरह से यहाँ पे कर्व का शेप आए इसके लिए मैंने ये दिया हुआ है। सभी आपको ये देना ज़रूरी है, तभी आपकी जो कटोरी है वो परफेक्ट यानी फिटिंग में बैठती है। यहाँ मैं ले रही हूँ कटोरी सिक्स इंच की, सेंटर से भी हम लोग सिक्स इंच ही लेंगे। उसके बाद फ्रंट आर्म होल से टू पॉइंट टू फाइव पे मार्किंग कर रही हूँ और यहाँ गले से एक इंच ऊपर की ओर मार्किंग कर दिया। उसके बाद अपनी कटोरी को इस तरह से शेप में शेप दे रही हूँ। तो यहाँ पे मैंने शेप दे दिया है, तो इसको आपको एक गोलाई में शेप देनी है, अच्छी सी शेप आनी चाहिए आपकी कटोरी की, अच्छी सी शेप आएगी आपकी कटोरी की तो जो फिटिंग है वो भी अच्छी आएगी। तो यहाँ पे हमने हमारी जो मार्किंग है वो बिल्कुल कंप्लीट हो चुकी है। और यहाँ पे मैं सबसे पहले से जो ये टू फोल्ड है बैक और फ्रंट के लिए, तो उसके लिए यहाँ पे मैं सबसे पहले बे आर्म होल ही कट करूँगी, क्योंकि उसके बाद मुझे अपना एक पार्ट अलग करना होगा। तो सबसे पहले मैं अपने बैक साइड का जो आर्म होल है उसकी मैं कटिंग करी। उसके बाद हम लोग यहाँ पे कटिंग होने के बाद इस पॉइंट को कटिंग कर देंगे। तो यहाँ पे कटिंग हो चुकी है। उसके बाद मैं सेंटर में कट करके इसको दो भाग कर लूँगी। तो ये हो जाएगा हम लोग का बैक पार्ट। और यहाँ पे मैंने नेक की कटिंग नहीं की है, वो मैं फैब्रिक पर करूँगी। और ये है हम लोग का फ्रंट का पार्ट। तो यहाँ पे मैं अभी कटिंग कर लूँगी। सभी जो मेरा नेक है उसकी मैं अभी कटिंग कर रही हूँ। तो नेक की कटिंग होने के बाद यहाँ पे मैं कर रही हूँ बेल्ट की कटिंग। तो यहाँ पे हमारी बेल्ट की भी कटिंग हो चुकी है। उसके बाद कटोरी को मैं कटिंग कर रही हूँ। तो कटोरी कटिंग होने के बाद यहाँ पे हम अपनी जो फ्रंट आर्म होल है उसकी भी कटिंग कर लेंगे। तो यहाँ पे सभी पार्ट्स की जो कटिंग है वो यहाँ पे कंप्लीट हो चुकी है। अभी हम लोग अस्तर में कटिंग करेंगे तो नीचे से हम लोग सीधा इस तरह से लकीर खींच लेंगे, यानी फैब्रिक को हम सीधा कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे रखेंगे अपना जो फर्मा है वो सभी फर्मा हम लोग रख देंगे। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कि मैंने जो है अपने सभी फर्मा रख दिया है।
उसके बाद हम लोग यहाँ पे मार्किंग करेंगे और बैक में हमें वन इंच बढ़ाना है, क्योंकि हमने डार्ट के लिए नहीं बढ़ाया था, वो आपको याद रखना है। तो यहाँ पे मैंने वन इंच बढ़ा दिया बैक साइड के पार्ट में और जो बेल्ट है उसमें भी मैंने वन इंच बढ़ाया है, क्योंकि हमने मार्जिन नहीं लिया था और जो तीरे का पार्ट है उसमें हमने कुछ भी नहीं बढ़ाया है। तो यहाँ मैं अभी ड्रॉ कर रही हूँ अपने नेक का। तो वैसे ही 2.25 ऊपर से लिया है नेक की चौड़ाई और नीचे से 2.5 इंच ले रही हूँ और दोनों जो पॉइंट है उसको स्केल की मदद से मिला लूँगी। उसके बाद अपना जो मेरा यानी जो नेक का डिज़ाइन है वो मैं ड्रॉ कर लूँगी। तो यहाँ पे मैंने गोलाई में शेप दिया है। उसके बाद अपना फर्मा लेंगे और फर्मे जैसा है हम लोगों का वैसे ही हम लोग सबसे पहले ड्राफ्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारी ड्राफ्टिंग जो है कंप्लीट हो चुकी है और यहाँ पे मैंने मार्किंग लगा दिया है थ्री इंच में, क्योंकि हमारी जो कटोरी है वो सिक्स इंच है और उस साइड से मैं बढ़ा रही हूँ वन इंच और यहाँ से नीचे मैं ले रही हूँ क्योंकि हम सिंगल कटोरी से डबल कटोरी बनाने वाले हैं, तो उसके लिए यहाँ से मार्जिन में ले रही हूँ। तो मैंने लिया ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव और उस पॉइंट से मैं इस साइड ले रही हूँ वन इंच डाट के लिए। और यहाँ से मैं लूँगी तीरे के पार्ट्स में हम लोग को मार्जिन के लिए, यानी सिलाई के लिए मार्जिन ले रही हूँ। तो यहाँ पे मैं हाफ़ इंच ही ले रही हूँ, आप अपनी सिलाई के अकॉर्डिंग लें, ज़्यादा या कम ना लें, जितना की सिलाई करते हो उतना ही लें। और जो हमारा सेंटर पॉइंट आ सॉरी सेंटर पॉइंट आता है कटोरी का, वहाँ से आपको थोड़ा बढ़ाते हुए मार्किंग करनी है। यहाँ से भी हम लोग, सॉरी इस साइड से जहाँ हमने एक इंच मार्किंग किया था वहाँ से हम लोग ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव बढ़ाएंगे, क्योंकि हमने इस साइड भी बढ़ाया हुआ था। और यहाँ से हम लोग बढ़ाएंगे हुक और आई पट्टी के लिए मार्जिन। तो इस पॉइंट को, यानी जो हमारी पॉइंट है, दोनों पॉइंट को मिला लेंगे। उसके बाद हम मार्किंग करेंगे अपने सेंटर पॉइंट में। तो ऊपर हम मार्किंग करेंगे वन इंच, यानी टोटल जो हमारी ये डार्ट होगी, लेंथ होगी, सेंटर लेंथ, वो होगी टू पॉइंट सेवन फाइव की। तो इस तरह से मैंने मार्किंग सॉरी पॉइंट लगा दिया है। तो यहाँ पे जी टू पॉइंट सेवन फाइव की मैंने मार्किंग लगाई है टोटल, मेरी लेंथ डार्ट की जो लेंथ होगी वो उतनी होगी। तो दो जो पॉइंट है इस साइड के मैंने वो सेंटर डार्ट से सेंटर पॉइंट से मिला लिया है और दूसरी साइड के भी मैं सेंटर पॉइंट से मिला लूँगी इस तरह से, जैसे आप मुझे करते हुए देख रहे हो। तो यहाँ पे मैंने सेंटर पॉइंट में मिला दिया और यहाँ पे हमारी जो नोक है वो आ गई है कटोरी में। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा देंगे अपने कटोरी को गोलाई में शेप।
तो ज़रूरी नहीं कि हमेशा आपकी ऐसी आई नोक बने, वो ज़रूरी नहीं होता। कभी कभी अच्छी सी शेप भी आ जाती है कटोरी की तो आपको गोलाई में शेप देने की ज़रूरत नहीं होती है। और यहाँ पे मैंने पॉइंट लगाया डाट के लिए। हमने एक एक इंच बढ़ाया था तो एक एक इंच दोनों साइड से मैंने लिए हैं। तो इस तरह से हमारी अभी मैं कटिंग कर रही हूँ अपने कटोरी पार्ट की। तो यहाँ पे मेरी कटोरी पार्ट की मैंने कटिंग कर ली है, आप लोग देख सकते हो। और इसकी जो अच्छी सी शेप बनी है कटोरी की गो, बिल्कुल गोलाई में अच्छी सी आई है। तो अभी हम सभी पार्ट्स, बाकी जितने भी पार्ट्स है उसकी भी कटिंग कर लेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने सभी पार्ट्स की कटिंग कर ली है। ये है मेरा बैक साइड का पार्ट, ये कटोरी का पार्ट है। अभी हम लोग इसको मेन फैब्रिक में रखेंगे। तो मेन फैब्रिक में किस तरह से रखना है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पे। तो इस तरह से आप रखोगे मेन फैब्रिक में, जैसे आप मुझे रखते हुए देख रहे हो, क्योंकि मेरा फैब्रिक कम है, ये सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर का है और थर्टी सेवन बस साइज़ का मैं कटिंग कर रही हूँ। तो इसको सही से रखना बहुत ज़रूरी है, वरना जो मेरा फैब्रिक है वो कम हो जाएगा। तो इसीलिए जहाँ जहाँ पे मेरा पार्ट एडजस्ट हो रहा है वहीं पे मैं रख रही हूँ, इधर उधर कहीं नहीं रख रही हूँ। तो इस तरह से मैंने अपने जो पार्ट्स है वो रख दिए हैं। और यहाँ पे हम लोग रखेंगे अपने स्लीव्स का पार्ट और उसके बाद इसकी कटिंग कर लेंगे। तो आज मैंने आपको बताया थर्टी सेवन बस साइज़ का सिंगल कटोरी से डबल katoriblouse बनाने के लिए कटिंग।
वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मेरे Facebook पेज को ज़रूर चेक कीजिए। और आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye.